हेलो व्रीवन वेलकम टू टेक्नर रोहेस और ये वीडियो में आप लोगों को एक स्पीड कंपेरिशन देने वाला हूँ यानि की स्पीड टेस्ट बिट्वीन रिलाइंस के 4G के डेटा के और मेरे लोकल वाइफाई के हाला कि मेरा लोकल वाइफाई जो वो सिफ 2 MBBS का है और रिलाइंस का यहां पर 4G डेटा जो मुझे लगबक से 15-16 MBBS की स्पीड जो देता है काफी लोगों को जो 50 MBBS तक देता है 40 MBBS तक देता है काफी लोगों को सिर्फ 2 MBBS कितने लोगों को तो KB में स्पीड आ रहे है लेकिन यहां पर मुझे तो कुछ लगबक से जो अच्छी काईसी स्पीड आ रहे है तो मैं यहां पर आपको एक अच्छा सा कंपेरिशन दे दूगा आप लोगों को बता दो कि क्या वाक्या में रिलाइंस का जो 4G डेटा है वो बराबर है जब हम यूटूब सफ करते है वीडियो प्ले करते ब्राउजिंग करते तो क्या हमें अच्छी कासी स्पीड वाक्या में जो 15 Mbps की देता है और यहां पर हमारा जो लोकल वाइफाई है जो मेरा 2 Mbps का है क्या वो कितनी स्पीड देता है कंपेर टू यहां रिलाइंस के 4G के हाला कि देखा जा तो रिलाइंस का जि तो रिलाइंस के मैंने लिया हूँ तो सोचा आप लोग को स्पीड टेस्स कंपेरेशन करके दिखा दूगा तो जो लोग ने अभी तक सिम काड नहीं लिये है जो वेट कर रहे है उनको एक छोटा शा अंदाजा हो जाएगा कि जब रिलाइंस का सिम काड लेंगे तो उनका है जो वो कैसा परफॉर्म करता है सो लेट स्टार्ट सबसे पहले तुम यहां पर जो वह स्पीड टेस्स से स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि दोनों जो एक्चुली में हमें जो कितना स्पीड डेरे यह जो वह 2 Mbps है और 2 Mbps पर फिक्स्ट है तो वह लगबग से की स्पीड जो मिली है तो यहां पर एक चोटा स्पीड टेस्स कर लें तो आप लोगों को दिखा देते क्या कुछ हमें मिलता है और अप्लोट स्पीड कुछ मुझे 1 Mbps के आसपस आई है और आच रिलाइंस के डेटा ना मुझे आप देखें के तो 2.69 सबसे लोवेज ती अभी तक मुझे इतना स्कोर आया नहीं था और अप्लोट स्पीड आप देखें के तो मुझे 1.4 लगबग से मुझे 5 Mbps तक क् दोनों को एक साथ हम यहां पर जो ओपन कर लेते हैं और यहां पर फोड़ा सा फास्ट चल रहा है कंपर टो मेरे वाइफाई कि आप देखेंगे कितनी सारी चीज़े तो यहां पर लोड नहीं हो लेकिन यहां पर फटा फट जो लोड हो जा रही है अब क्या करें कि यहां पर हमारे चैनल पर या कोई भी यहां का एक वीडियो प् प्ले करके आपको बता रहेते हैं तो देखेंगे आप जीओ यहां पर पफॉर्म कर लिया और काफी लोडिंग भी यहां पर अच्छी कर दिया मेरा वाइफाई तो वहीं पर अटका हुआ है तो यहां पर कुछ एड्वर्डैसमान अच्छा चल रहा है और अब यहां पर क्या करतें के दोने की रिजोशन को थोड़ी से बड़ा देते हैं तो दोनों की में resolution यहां पर बड़ा देता और 720 पिक्सल में करता हूँ देखता हूँ कि मुझे क्या अच्छी quality दोनों में बराबर से अच्छी चलती है यहां पर जो इसको भी जो 720 कर लिए इस तरीके से और अब यहां पर उसको प्ले करते हैं तो आप देखेंगे कि जियो ने जो वह सेवन ट्वेंटी पिक्सल में जो रेंडर कर लिया है और यहां पर मेरे वाइफाई ने भी जो हाँ रेंडर जो यहां पर न यूटूब के वीडियो वगर आप देख सकते हैं परफेक्ट चल रहा है यहां पर फिलाल लेगिन वाइफा यहां पर थोड़ा साथ जो वह रुक रुक के चल रहा है तो यह तो आपको समझने आ आ गयो कि यूटूब सरफिंग वगरा में तो जियो के अंदर मुझे तो को हाला कि मैंने पहले कुछ यह वाइफा के अंदर मेरे यूटूब चालूब कियाता लेकिन उससे पहले जो वह जीओ का चालूब आपके सामने जो भी आप लाइफ देख रहे हैं मैंने तो कुछ यहां पर एडिटिंग भी नहीं किया हूँ अब मैं यहां पर जाता हूँ औ दोनों बराबर परफॉर्म कर रहे हैं फिलाल तो और काफे सारी चीज़े रिलाइंस ने जो है वो लोड नहीं किया है और यहां पर वाइफ में भी जाके कर लेते हैं तो डेक्स्टब मोड में मैंने जो अपना यहां पर चैनल ओपन कर दिया हूँ आप देख सकते हैं तो दोनों जो बराबर से रेंडर रहे लेकिन फिलाल जो वाइफाई है वो थोड़ा सा जो मुझे स्लो लग रहा है कंपेर टू मेरे जियो के जो आपके सामने और डेक्स्टब मोड के अंदरी पर हम कोई वीडियो यहां पर प्ले कर लेते हैं इस तरी किसे आप देखेंगे त तो पतानी जीओ तो बहुत जली प्ले हो रहा है और मैंने शायद से गल्फ से टैप किया नहीं किया जीया टैप तो किया तो यहां पर देखेंगे कि जीओ ने अच्छा करशा मेरे डेक्स्टप मोड भी यहां पे और अट कर दिया है इस तो अपर वाइफा जो फिलाल अभ तो यहाँ पर मैंने यूजी ब्राउजर यूज क्यों यूजी ब्राउजर डाउलोड करने के लिए मुझे काफी सिंपल और इजी लगता है तो यहाँ पर मैंने apk.com के पर आया हूँ और facebook application यहाँ पर यहाँ पर डाउलोड कर लेते हैं और देखते हैं कि लेटे से जीओ के उपर बूप ऑप और फुछ तू शिच्टी सिक्टी और मेरे वाइफ मुझे वही स्पीड मिल रही है जीओ यहाँ पर देखिएंगा 427 तक पहुच गया है भी आपको अगर यहां पर क्लियली नहीं दिख रहा होगा यहां पर देखेंगे तो जियो में मुझे ठीक टाक स्विट डेर है डाउलोडिक इंदर जापर मेरा वाइफाई जो अब इस तो यहीं पर स्टाक होता है और 300 के उपर तो कभी नहीं जाएगा है तो जियो मुझे काफी अच्या लग रहा है अच्छी काजी स्पीड पर यहां पर दे रहेता है और दिन में तो काफी अच्छा चलता है रात में पता नहीं यह फ्लोकियो क्यूं डे रहा हूं अब यहां पर लेकिन सबसे अच्छा एडवांटेजिज्ग दिए मिल जाता आप किसी भी यह पर चले जाते हैं तो आपको लाइफ टीवी यहां पे एक्स्पिरेंस हो जादा है जो कि हमें वाइफा में तो विलकुल भी नहीं मिलता है ओविस्ली क्योंकि जियो का सब्सक्रिप्शन में यहां पर देखने को आपके सामने यह सारी चीज़ हमें देखने क लगी है compared to मेरे Wi-Fi के जो फिलाल जो भी मुझे मिला है वो फ्री मिला है और मुझे नहीं लगता कि 31 दिसंपर तक आप लोग को को दिक्कत आएगी काफी सब्सक्राइब करें तो उसलिए मैंने सुचा कि जो का डेटा का टेस्ट बना लूँ आप लोग को पता चलेंगे कि यूटूब के वीडियो सर्फ करने में गूगल में ब्राउजिंग करने में फेस्बूक यूज करने में डाउलोड करने में क्या जियो के नेटवर्क का और एक और वीडियो बनाने वाला हो जापे मैं आप लोगों को बताऊंगा कि इसकी इंटरनेट स्पीड को जो कैसे इंक्रीज कर सकते कुछ हद तक की तो बस दोस्तों उमीद करता हूँ यह वीडियो आप लोग को पसन आता है तो आप जरू से बना रहा है अब बच जो चुका है वह हमारी बनियान और जी हा तो बस इतना ही बचा है बाकि शाओमी जो चाहे वह बना रहा है